दोस्तों, अगर हमारे खाने में हल्का सा तीखापन न हो तो खाने का पूरा स्वाद, पूरा टेस्ट बेकार हो जाता है। और ये तीखापन लाने का काम करता है ये हरी मिर्च। और ये देखिए मेरे गमले में, छोटे से पॉट में मैंने ये मिर्च लगा रखा है और इसमें कितनी ढेर सारी मिर्च लटक रही है। इसमें एक दो मिर्च तो लाल रंग की भी है, वो पक गई है। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि मिर्च का समय क्या है और कैसे पूरा स्टेप उसका बताऊंगा। और अब जून का महीना आ गया है तो जून के महीने में ही आप मिर्च लगाने की तैयारी कर लें। तो दोस्तों, हरी मिर्च खाने का स्वाद बढ़ाने के साथ साथ हमारी सेहत के लिए भी फ़ायदेमंद है। यदि आपको खाना पसंद है तो खाने में ताज़ी हरी मिर्च को ज़रूर शामिल करें। और हरी मिर्च को आ तो बाज़ार से भी खरीद कर लाया जा सकता है, लेकिन अपने गार्डन की मिर्च की बात ही अलग है। दोस्तों, अपने गार्डन में गमले में हरी मिर्च को बड़े आराम से लगाया जा सकता है। और जैसा कि सभी जानते हैं कि ये हरी मिर्च तम, कई तरह के विटामिन्स जैसे A, B six, C, iron, copper, potassium, protein, carbohydrate, इसमें अनेक प्रकार के पोषक तत्व पाए जाते हैं जो हमारे पाचन तंत्र को स्वस्थ रखने में और हड्डियों, दांतों को मजबूत बनाने में और तथा आँखों की रोशनी बढ़ाने में भी बड़ी मदद करते हैं। इसलिए हमें जो ताज़ी जो हमारी मिर्च होती है उसको अपने गार्डन में हम ज़रूर उगाएं। और सब इसका सबसे अच्छा समय अब आ गया है, ये जून का महीना। वैसे तो इसको आप साल भर कभी भी उगा सकते हैं, लेकिन इसको सबसे अच्छा समय आप ये जान लीजिए कि या तो ठंड के महीने में या तो बरसात के स्टार्टिंग में आप जो है मिर्च लगाएं। तो दोस्तों, मिर्च लगाने के लिए जो मिट्टी हमें चाहिए वो सबसे पहले आप लगभग 40 परसेंट गार्डन सॉइल, चालीस परसेंट जो है पुरानी गोबर की खाद और 20 परसेंट आप उसमें कंपोस्ट मिला लें, ये कोको सॉरी कंपोस्ट या कोकोपीट दोनों में से कोई भी चीज़ मिला सकते हैं। और इसको सबसे पहले एक सीडलिंग ट्रे में, ये देखिए ये जो मैं मैंने बनाया है ये खाद है, इसमें सरसों की खली पड़ी हुई है और नीम की खली पड़ी हुई है, इसी को मैं इसमें डालता हूँ। तो जो दोस्तों, जैसा कि मैं बता रहा था कि इन सारी चीज़ों को लेकर पहले आप एक ट्रे में इनको, इसका जो सूखा लाल वाला जो मिर्च होता है, सूखा मिर्च, उसके बीज को आप इसमें छिड़क दें और उसको निरंतर हल्का पानी के मतलब स्प्रे से उसको वाटरिंग कर दें तो बहुत जल्दी उसमें जर्मिनेशन आ जाता है। अब जब पौधे जो है 15-20 दिन के अंदर जब थोड़ा बड़े-बड़े हो जाएं तो आप उनको प्रॉपरली गमलों में शिफ्ट कर सकते हैं। तो जो मिर्च है उसके आप कई किस्म मार्केट में मिलती हैं, आप अपने पसंद के अनुसार मिर्च का बीज ला सकते हैं। और इसको जो है आ, सबसे पहले जो है ये जान लीजिए कि मिर्च के लिए बहुत बड़े गमलों की आवश्यकता नहीं है। आप इसको छोटे पॉट में भी उगा सकते हैं। तो सबसे पहले जो है छोटे छोटे गमलों से शुरू करें और उसके बाद आप उसमें जो है जब पौधों में जर्मिनेशन हो जाए, ये देखिए जो मैं अपने मिर्च के पौधे में क्या डाल रहा हूँ, ये है दोस्तों, ये मट्ठा यानी छाछ है। क्या होता है कि मट्ठा और छाछ डाल देने से मिर्च में फ्रूटिंग बहुत तेज़ी से होती है। और ये देखिए मेरे पास ये थोड़ा सा सरसों की खली और नीम की खली का ये भी लिक्विड फर्टिलाइज़र मैंने तैयार करके रखा है और ये थोड़ा सा पुराना गोबर है, इसको भी मैं डाल दे रहा हूँ ताकि ढेर सारी मिर्च पैदा हो। और ये देख, आप लोग देख रहे हैं कि मैं किस तरह से मिर्च की हार्वेस्टिंग कर रहा हूँ। तो दोस्तों, मिर्च में कई तरह के रोग भी लगते हैं, जैसे पत्ती मरोड़ रोग इसका जो है आ, ये बहुत ही कॉमन है। तो ये पत्ती मरोड़ रोग जो है वो जिंक की कमी से होता है। तो आप जो है जो छाछ का प्रयोग करते हैं दोस्तों, अगर आप छाछ का प्रयोग कर रहे हैं तो उसमें जिंक की कमी ये पूरी हो जाएगी। इसके साथ ही साथ जो है और भी तरह के जो माइट या थ्रिप्स रोग, ये सब फफूंदी वाले रोग जो होते हैं, या एक सफ़ेद मक्खी भी होती है, तो इन सब के लिए आप नीम ऑयल का स्प्रे करना न भूलें। नीम ऑयल को थोड़ा सा डिटर्जेंट में घोल करके और लगभग 10-10 दिन या 15 दिन के अंतराल पर आप उसमें स्प्रे कर दें। तो अगर सूक्ष्म रोग से ग्रसित अगर कोई पौधा है तो उसको हटा ही दें, बेहतर होगा। और वरना जो है नीम के तेल का आप स्प्रे करें तो आप उसमें से जो तमाम तरह के जो रोगवाहक जो जो सूक्ष्म कीट होते हैं वो इनसे दूर रहेंगे। दोस्तों बीच बीच में आप इसमें जैविक खाद ज़रूर डालते रहें, क्योंकि ये फ्रूटिंग प्लांट है तो जैविक खाद में आप जो है वर्मी कंपोस्ट, आप इसको ध्यान रखें, वर्मी कंपोस्ट बहुत अच्छी जैविक खाद होती है और उसमें नाइट्रोजनस सब्सटेंस भी होते हैं। साथ ही साथ अगर ये नहीं है तो आप पुराना गोबर जो कम से कम दो साल पुराना हो या होममेड फर्टिलाइज़र आप डाल सकते हैं। होममेड फर्टिलाइज़र में जैसे आप सब्जियों का जो छिलका होता है इसको कुछ दिन पानी में भिगो करके रख दें और उसी का जो पानी होता है उसी को आप जो है उसमें डाल दें, तो आप देखेंगे कि इसमें ढेर सारी फ्रूटिंग आपको मिलेगी। तो फ्रेंड्स, आप लोग ये देख रहे हैं मेरे ये plants हैं, मैंने कई जगह लगा के रखा है कई तरह के पॉट में, और इससे मुझे ढेर सारी मिर्च मिल जा रही है। इसमें कुछ पौधे तो ऐसे भी हैं जो कि लंबे समय तक चलने वाले हैं, यानी उनको अगर एक फ्रूटिंग हो जाए तो आप उसकी कटाई छटाई कर दें तो जल्दी ही आपको उसमें कुछ समय के बाद फिर से उसमें फ्रूटिंग आपको मिल पाएगी। तो दोस्तों ये वीडियोस जो मैंने इसमें डाला है मिर्च के संबंध में वो कैसा लग रहा है प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आप नए हो तो। चलिए आगे चलते हैं मिर्च के संबंध में। तो मिर्च जैसा कि मैंने बताया कि इसकी जो मिट्टी हो काफ़ी हा, ये हार्ड नहीं होनी चाहिए क्योंकि पौधा इसका छोटा होता है, इसकी जड़ें भी बहुत ज़्यादा लंबी नहीं होती हैं। तो आप इसके इसका जो पॉट होता है वो आप छोटे पॉट में भी इसको बड़े आराम से उगा सकते हैं। बस इसकी जो मिट्टी हो अत्यंत पोषक होनी चाहिए। मिट्टी अगर पोषक नहीं रहेगी तो आप उसमें जो है अच्छी तरह से मिर्च नहीं पाएंगे। अच्छा, कभी-कभी मिर्च के जो फल होते हैं वो छोटे ही रह जाते हैं। तो मिर्च फल छोटे रहने का ये भी यही कारण है कि आपकी जो मिट्टी है वो पोषक नहीं है। मिट्टी को पोषक आप बना करके रखें उसमें नियमित अंतराल पर, और जैसा कि मैंने बताया है कि इसमें छाछ का प्रयोग करें और छाछ के प्रयोग के साथ साथ आप सरसों की खली, नीम की खली वगैरह इन सारी चीज़ों का प्रयोग करें तो आप देखेंगे कि इसमें आपको ढेर सारी फ्रूटिंग प्राप्त होगी।
दोस्तों, किसी भी फल।
और सब्जी को लगाने के लिए ज़रूरी होता है कि उसके बीज का आप सही चुनाव कर लें। अगर बीज सही नहीं है तो आप उसमें कितनी भी मेहनत कर लीजिए, फल सब्जी या जो भी चीज़ आप उगाना चाहते हैं आप उसमें ठीक से नहीं उगा सकते हैं। इसलिए हरी मिर्च लगाने के पहले आप बीज भंडार या मार्केट में जा कर के और सही प्रकार से थोड़ा पूछताछ करके अच्छी बीज खरीद लें, जिससे कि हाइब्रिड बीज खरीदेंगे तो उसमें ढेर सारे फल तो होंगे, लेकिन हाइब्रिड बीज में समस्या होती है कि वो तीखे, उनमें तीखापन कम होता है। जो हमारे देसी मिर्च होते हैं उनमें तीखापन ज़्यादा है। तो जो देसी बीज हैं आप कोशिश करें कि देसी बीज ही आप खरीदें। तो बीज का चुनाव करने के बाद आप उसकी जो मिट्टी जो आप तैयार कर रहे हैं, तो जिस गमले में आप लगा रहे हैं तो सबसे पहले क्या करें कि जो मिट्टी को अच्छी तरह से खूब रगड़ करके उसका जो मतलब एकदम भुरभुरा बना लें। भुरभुरा इसलिए बना लें क्योंकि ये पौधा बहुत मजबूत, बहुत हार्ड पौधा नहीं होता है। उसकी जड़ें जो है इनको फैल फैलने के लिए थोड़ा सा जगह चाहिए। हालांकि जड़ें इसकी बहुत ज़्यादा लंबी नहीं होती हैं, इसलिए आप मिट्टी सॉफ्ट रखें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। मिट्टी में धूप लगाने के बाद आप इसमें बीज को लगभग दो तीन इंच गहरे मिट्टी में लगा दीजिए और ऊपर से खाद को भी डाल दीजिए। आप मिट्टी खुरेचने के टाइम भी खाद को डालकर मिट्टी को खुरेच सकते हैं, ऐसे खाद पौधों के जड़ों तक पहुंच जाते हैं और पैदावार भी बहुत अच्छी होती है। ये देखिए मैंने कंटेनर में सरसों की खली बना करके रखा है और इसी को मैं इसमें डालता हूँ। तो खाद के लिए आप जैविक खाद या कंपोस्ट खाद का ही इस्तेमाल करें। रासायनिक खाद अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो वो पौधों को या अपने जो हमारा उद्देश्य होता है होम गार्डनिंग का वो पूरा नहीं होता, इसलिए केमिकल फर्टिलाइज़र आप इस्तेमाल न करें।
इसमें आप प्याज और लहसुन का पानी भी डाल सकते हैं, क्योंकि इनमें फास्फोरस और पोटेशियम बहुत अच्छी मात्रा में होते हैं। और अगर आप ये सारी चीज़ें डालेंगे तो आप देखेंगे कि आपको ढेर सारी मिर्च जो है आपको अपने ज़रूरत के हिसाब से मिलेगी। तो बीज लगाने और खाद डालने के बाद ये ज़रूरी होता है कि आप पानी दें और मौसम को ध्यान में रख कर के इसमें पानी दें। बीज लगाने के तुरंत बाद ही थोड़ा सा पानी तो उसमें डाल दें, बहुत तेज़ी से उसमें पानी न डालें, नहीं तो वरना बीज इधर उधर तितर बितर हो जाएँगे। इसमें समय समय पर पानी डालते रहें और वाटर लॉगिंग न होने पाए, क्योंकि वाटर लॉगिंग होगी तो उसमें उसकी जड़ों में फंगस लग जाएगा। और दोस्तों, ये एक तो तेज़ धूप वाला पौधा है तो आप इसको तेज़ धूप में रखें, लेकिन इस समय जैसे लू वगैरह के समय में यानी बहुत तेज़ गर्मी है तो थोड़ा इसको बीच बीच में शेड एरिया में, शेडिंग एरिया में भी आप रखें, क्योंकि पौधे इस समय सब इतनी तेज़ गर्मी में झुलस जा रहे हैं, तो बहुत जब तक अंकुरण न हो तब तक तो इसमें इसको तेज़ धूप में न रखें। अंकुरण होने के बाद जब पौधा थोड़ा बड़ा हो जाए तभी आप इसको धूप में, प्रॉपर धूप में रखें। तो मिर्च तोड़ने के बाद आप इसको जब कुछ मिर्च को आप इसी में पकने के लिए छोड़ दें और जब वो लाल होकर सूख करके पक जाएँगे तो आपको नेक्स्ट नेक्स्ट सीजन के लिए इसमें से मिर्च के जो बीज होते हैं वो प्राप्त हो जाएँगे और आप उनको कलेक्ट करके रख लें। और इसमें खरपतवार जो उगे रहें तो आप उसको खरपतवार को बीच बीच में जैसे घास वगैरह है उसको निकाल करके फेंक दें, क्योंकि ये पौधों की ताकत को ये खींचते रहते हैं। ये देखिए, ये मेरे हाथ में कुछ मिर्च है। और दोस्तों, अपने घर की मिर्च का स्वाद ही निराला होता है, उसका टेस्ट तो बहुत ही अलग होता है। तो इस टेस्ट के क्या कहने, तो आप कोशिश करें कि आप अपने गार्डन में मिर्च के पौधे ज़रूर लगाएँ। अब इसके बाद हम इसके में पानी की बात करें तो इसमें समय समय पर पानी देना चाहिए। हरी मिर्च के पौधे को समय पर पर्याप्त मात्रा में पानी की आवश्यकता होती ही है। पानी देने के लिए आप वाटरिंग कैन का प्रयोग कर सकते हैं। ओवर वाटरिंग से मिर्च के पौधों की जड़ सड़ सकती है, इसलिए अधिक पानी देने से बचें। दोस्तों, मिर्च के ग्रोथ के लिए क्या करें, तो मिर्च के लिए इसके लिए आपकी जो जो बीज हो अच्छे किस्म का हो और सही समय पर इसको लगाया जाना चाहिए। तेज़ी से बीजों को अंकुरित करने के लिए आप तरीके अपनाएं। पौधों में जो गमले या ग्रो बैग में इसको पर्याप्त धूप में रखें, उसको आप पर्याप्त पुराना जो गोबर वगैरह का खाद है या वर्मी कंपोस्ट है उसको बीच बीच में इस तरह से जैसे मैं दे रहा हूँ आप उसको देते रहें। कीटों से मिर्च के पौधों की सुरक्षा करें और मिर्च के पौधों में जो उर्वरकों की बात है तो उसमें खेतों में तो आजकल लोग केमिकल का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन हम लोग अपने गार्डन में यही जो वर्मी कंपोस्ट है या सरसों की खली का लिक्विड फर्टिलाइज़र है या नीम की खली का लिक्विड फर्टिलाइज़र है या केले, प्याज, लहसुन का लिक्विड फर्टिलाइज़र है, यही सब हम लोग डालते हैं और ये डालना चाहिए। दोस्तों, यूरी, बहुत से लोग जो है इसमें यूरिया वगैरह डाल देते हैं, तो आप यूरिया वगैरह का इस्तेमाल अपने घर में, अपने गार्डन में न करें। इस तरह से आप लिक्विड फर्टिलाइज़र ये सरसों की खली और नीम की खली का बना लें और ये जो है हमारे सारे पौधों के लिए बहुत ही बहुत ही अच्छी खाद ये है और इसी का इस्तेमाल हम लोग को करनी चाहिए। कभी-कभी क्या होता है कि मिर्च के जो फूल होते हैं वो गिरने लगते हैं, तो तापमान में तेज़ी से उतार चढ़ाव के कारण मिर्च के जो फूल वो गिरने के कारण होते हैं। जब भी मिर्च के पौधे के आसपास के वातावरण में तापमान उनकी आवश्यकता के विपरीत हो जाता है तो पौधे जीवित रहने के लिए अपनी सारी ऊर्जा का उपयोग फूल से फल बनाने की प्रक्रिया को रोकने के लिए मजबूर हो जाते हैं। तो इस तरह से मिर्च के फूल गिर गिर जाते हैं और कभी-कभी क्या होता है, ओवर वाटरिंग से भी मिर्च के फूल गिर जाते हैं। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट में बताएं और इसको शेयर करें, लाइक करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों।